नमस्कार साथियों, मेरा नाम है R K Singh. Sanskriti PCS YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज हम अपने इस एपिसोड में बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश राज्य लोक सेवा आयोग के द्वारा वर्ष 2016 में आयोजित प्रारंभिक परीक्षा के अंतर्गत जो भूगोल, पर्यावरण और जनसंख्या नगरीकरण के जो प्रश्न इस वर्ष पूछे गए थे उन पर संक्षिप्त रूप से बात करेंगे। तो देख लेते हैं कि कौन से प्रश्न इस वर्ष पूछे गए थे। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश की भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा है? चार विकल्प दिए गए हैं, चीन, नेपाल, पाकिस्तान और बांग्लादेश। तो देखिए सही जो उत्तर होगा वो होगा बांग्लादेश। अब देखिए इसको थोड़ा सा मैप पे हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि हमें बांग्लादेश देखने को मिलता है और यहाँ पर अगर हम बात करें तो भारत और बांग्लादेश के बीच में, बांग्लादेश के बीच में जो स्थलीय सीमा है, स्थलीय सीमा कहने का मतलब क्या है कि मुख्य जो भूमिखंड होता है, जो मेन लैंड होता है, वो जो आपस में कंटेक्ट में है उसकी लंबाई कितनी है। तो ये क्या है कि लगभग चार हज़ार छियानवे किलोमीटर है। तो इस दृष्टिकोण से क्या है कि अगर यहाँ पर हम देखेंगे तो सबसे जो लंबी कह सकते हैं स्थलीय सीमा है वो बांग्लादेश के साथ है। दूसरे स्थान पे कौन आता है तो ये चीन देश आता है, हमारा जो पड़ोसी देश चीन है। इसकी अगर लंबाई की बात करें तो ये लगभग तीन हज़ार नौ सौ सत्रह किलोमीटर है, तो ये दूसरे स्थान पे आता है। ऐसे ही तीसरे स्थान पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर क्या है कि तीन हज़ार तीन सौ दस किलोमीटर स्थलीय सीमा जो भारत पाकिस्तान की है वो तीसरे नंबर पे आता है। और भारत जो पाकिस्तान है इसके बाद अगर हम देखेंगे तो इसके बाद जो सीमा होती है वो क्या है कि नेपाल की है जो सत्रह सौ बावन किलोमीटर है। और अगर हम बात करें कि सबसे छोटी सीमा किस देश के साथ लगती है तो वो क्या है कि भारत और अफगानिस्तान है। इनके बीच अगर हम बात करें तो लगभग कह सकते हैं कि एक सौ छह किलोमीटर की स्थलीय सीमा है जो दोनों देशों के बीच एग्जिस्ट करती है। तो इस तरह से क्या है कि जो आपका प्रश्न था उसका सही उत्तर हुआ बांग्लादेश। अगला प्रश्न देख लेते हैं। ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से दक्षिण भारत, साउथ इंडिया का सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? चार विकल्प दिए गए हैं। ए है अनाईमुदी, बी है दोदा बेटा, सी है गुरु शिखर और डी है महेंद्रगिरी। तो देखिए अगर हम साउथ इंडिया में आएंगे तो यहाँ की जो सबसे ऊंची पीक है यानी सबसे ऊंची जो चोटी है वो कौन सी है, तो वो है अनाईमुदी। ये क्या है कि साउथ इंडिया की सबसे ऊंची चोटी है। और अगर बात करें तो ये दक्षिण भारत में अगर हमें कहाँ देखने को मिली तो यहाँ पर जो अन्नामलाई, जो अन्नामलाई पर्वतीय क्षेत्र है वहीं पर हमें देखने को मिलेगी और ये अन्नामलाई की सबसे ऊंची चोटी है। तो सही उत्तर जो आपका होगा वो होगा अनईमुदी। अब दोदा बुट्टा क्या है, तो ये क्या है कि साउथ इंडिया की ये सेकेंड हाईएस्ट पीक है। ये क्या है, सेकेंड हाईएस्ट पीक है और ये पश्चिमी घाट जो पर्वत श्रेणी है उसी की एक पीक है। और अगर गुरु शिखर की बात करेंगे तो ये हमें कहाँ पर देखने को मिलेगा, तो जो माउंट आबू जो पर्वत है उसी का ये एक पीक है, या मुख्य रूप से कहें तो ये जो अरावली, जो अरावली पर्वत श्रृंखला है उससे इसका संबंध है। गुरु शिखर क्या है कि अरावली पर्वत की एक पीक है जो कहाँ देखने को मिलेगा, तो हमें माउंट आबू जो पहाड़ी है वहाँ पर देखने को मिलेगा। और अगर हम बात करें कि आखिर जो महेंद्रगिरी है वो क्या है, तो ये हमें कहाँ देखने को मिलेगा, तो ये जो पूर्वी घाट है, पूर्वी घाट है, ईस्टर्न जो घाट है वहाँ पर देखने को मिलेगा। उसकी ये एक चोटी है और इसकी जो अवस्थिति है वो किस राज्य में हमें देखने को मिलेगा, तो वो हमें उड़ीसा राज्य में देखने को मिलेगा। तो ये इससे जुड़ी हुई कुछ मुख्य इन्फॉर्मेशन थी। इसी को मैप पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या है कि आपको अनईमुदी देखने को मिलेगी जिसकी ऊंचाई कितनी है, तो ऊंचाई छब्बीस सौ पंचानवे मीटर है। और अगर यहाँ पर दोदा बेटा की बात करें कि आखिर जो दोदा बेटा है इसकी ऊंचाई कितनी है, तो इसकी जो ऊंचाई है वो छब्बीस सौ सैंतीस मीटर है। इस आधार पर अगर देखें तो साउथ इंडिया की जो सबसे हाईएस्ट पीक है वो क्या है, अनईमुदी है, और जो सेकेंड हाईएस्ट पीक है वो दोदा बेटा है। तो यहाँ पर इससे जुड़े हुए भी कुछ प्रश्न बनते हैं, जैसे अगर बात करें तो ये जो पीक्स हैं यानी कि साउथ इंडिया के जो सर्वोच्च चोटियाँ हैं इनका उत्तर से दक्षिण का क्रम भी पूछा जाता है, तो ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। और यहाँ पर जो अन्य कह सकते हैं जो चोटियाँ हैं या जो पर्वत हिल्स हैं उनके बारे में भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये हमने देखा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। तीसरा प्रश्न कह रहा है कि किन दो पर्वत श्रेणियों के मध्य में कश्मीर घाटी जो कश्मीर वैली है वो अवस्थित है। ए विकल्प है लद्दाख और जास्कर, ये क्या है जास्कर, जास्कर श्रेणी। बी कह रहा है बृहत हिमालय और पीर पंजाल, सी कह रहा है बृहत हिमालय और जास्कर, और डी कह रहा है काराकोरम और लद्दाख। तो अगर हम बात करें कि जो कश्मीर घाटी है, जो वैली है, ये क्या है कि एक गहरी बेसिन है, ये क्या है गहरी बेसिन है। और अगर इसकी बात करें कि आखिर ये कहाँ हमें देखने को मिलेगा, तो मूल रूप से क्या है कि जो पीर पंजाल श्रेणी है और जो ग्रेट हिमालय है, बृहत हिमालय है, इन दोनों के बीच में क्या है कि ये कश्मीर वैली हमें देखने को मिलती है। इसको दूसरे तरह से देखें तो इसका विकास या कह सकते हैं इसका जो संबंध है वो प्लिस्टोसीन युग से भी जोड़कर देखा जाता है। और मूल रूप से क्या है कि ये एक करेवा झील है। ये क्या है? एक करेवा झील है। करेवा झील कहने का मतलब क्या है कि ये इसके झील या तलहटी में ये क्षेपित जो अवसाद हैं, निक्षेप हैं, उनके द्वारा ये निर्मित है। और वर्तमान की बात करें तो अब झेलम नदी के द्वारा जमा की गई जो तलहट है, तलहटी है, उसके कह सकते हैं कि जलोढ़क मिट्टी के द्वारा ये पूरी जो वैली है वो भरी हुई है। तो इसका संबंध क्या है कि अब झेलम नदी से भी है। तो इस तरह से हुआ। इसका जो सही विकल्प होगा आपका बृहद हिमालय और पीर पंजाल श्रेणी हो गया। अगला प्रश्न देख लेते हैं। देखिए ये इसका क्या है, ये मैप है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहीं पर ये आपको देखने को मिलेगी ये कश्मीर वैली। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या चार। ये कह रहा है भारत के निम्नलिखित राज्यों को उनके भौगोलिक क्षेत्र के घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। चार राज्य दिए गए हैं। पहला है राजस्थान, दूसरा है तमिलनाडु, तीसरा है महाराष्ट्र और चौथा है कर्नाटक। तो अगर इनके हम बात करें कि भौगोलिक जो क्षेत्र है यानी इनका जो एरिया है उसके आधार पर क्या है कि ये कह रहा है कि घटते क्रम में, यानी कि पहले सबसे अधिक जो क्षेत्रफल वाला राज्य है उसको हमें करना है। तो अगर हम बात करेंगे तो जो इन चार में से जो पहले स्थान पे आएगा वो कौन सा हो जाएगा, तो वो राजस्थान हो जाएगा। दूसरे पे जो आएगा वो महाराष्ट्र हो जाएगा। तीसरे पे कौन सा राज्य हो जाएगा, तो कर्नाटक हो जाएगा। और बचा हुआ जो तमिलनाडु है वो चौथे पे हो जाएगा। तो इस तरह से क्या होगा कि राजस्थान फर्स्ट, सेकंड, यानी कि कहने का मतलब क्या है कि फर्स्ट, थर्ड और तीसरे यानी चौथा और फिर सेकंड। तो जो विकल्प बनेगा वो फर्स्ट, थर्ड, फोर्थ और सेकंड। तो इस आधार पर अगर हम देखें तो आपका जो सही उत्तर होगा वो सी होगा। इसी को थोड़ा सा मैप पे हम देख लेते हैं, क्योंकि ऐसे जो क्वेश्चन आते हैं वो पूरी तरह से फैक्चुअल होते हैं। इसमें अगर हम बात करें तो ये अगर आपको आंकड़े पहले से नहीं मालूम होंगे, जैसे अगर हम बात करें तो अगर क्षेत्रफल राजस्थान का है, ये क्या है कि अगर ये पहले से आपको नहीं मालूम है तो फिर ऐसे प्रश्नों के उत्तर आप नहीं दे सकते। लेकिन अगर आपको मैप का या भारत के जो विभिन्न राज्य हैं इनके अगर क्षेत्रफल का थोड़ा सा भी एक पहले से ओवरव्यू पता है, जैसे अगर क्षेत्रफल की बात करें तो आप मैप या मानचित्र को देखकर भी एक अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो जैसे अगर देखें तो महाराष्ट्र अपेक्षाकृत क्या एक बड़ा क्षेत्र दिख रहा है, तो ये पहले पे हो गया, इसके बाद दूसरे पे हो गया, तीसरे पे आएंगे तो कर्नाटक हो गया और चौथे पे आपका तमिलनाडु हो गया। तो यही आपसे प्रश्न पूछा था। अगला प्रश्न देख लेते हैं।
ये कह रहा है कि भारत के किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी है, ठीक है, ओरिजिन के संदर्भ में पूछ रहा है। ये बहुत सारे जो द्वीप हैं भारत के उनके नाम दिए गए हैं। पहला है बैरन, कार निकोबार, लिटिल निकोबार, उत्तरी अंडमान। तो देखिए इनमें से जिसका संबंध कह सकते हैं कि वोल्केनिक प्रोसेस से है या वोल्केनिज्म से है, ज्वालामुखी से है, वो कौन सा है? तो वो हमारा बैरन द्वीप है। अगर बात करें ये जो द्वीप है ये बहुत बड़ा नहीं है, लगभग क्या है तीन वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल वाला एक कह सकते हैं कि ये एक द्वीप है। और अगर इसकी हम बात करें कि आखिर ये हमें कहाँ देखने को मिलेगा, तो थोड़ा सा क्या है इसको अगर हम मैप पे देखें तो देखिए अगर जो अंडमान निकोबार जो द्वीप समूह है उसकी जो राजधानी है वो क्या है, वो पोर्ट ब्लेयर है। अगर पोर्ट ब्लेयर से हम अगर उत्तर पूर्व की तरफ आए, कहाँ आएंगे तो उत्तर पूर्व की तरफ आएंगे, तो यहीं पर क्या है कि हमें ये बैरन द्वीप देखने को मिलेगा। तो ये इसकी अवस्थिति हुई। दूसरी अगर हम बात करें तो जो अंडमान निकोबार द्वीप के जो विभिन्न द्वीप हैं उनमें क्या है कि ये सबसे, यानी बैरन द्वीप क्या है, सबसे पूर्वी अवस्थित ये द्वीप है। ये भी कभी-कभी पूछ देता है, तो ये भी इंफॉर्मेशन आपके लिए महत्वपूर्ण है। दूसरी अगर बात करें तो ये क्या है कि भारत ही नहीं, अगर बात करें तो ये जो द्वीप है भारत के साथ साथ अगर हम बात करें तो जो दक्षिण एशिया है यानी जो साउथ ईस्ट एशिया है, यहाँ का ये एकमात्र कह सकते हैं कि सक्रिय ज्वालामुखी है। तो ये भी इम्पोर्टेंट है तथ्य आपके लिए कि भारत ही नहीं, ये क्या है कि साउथ एशिया का एकमात्र कह सकते हैं कि एक्टिव वोल्केनो है, यही आपसे पूछ रहा है। और मूल रूप से अगर हम बात करें कि कभी-कभी ये पूछ देता है कि आखिर ये किस प्रकार के जलीय क्षेत्र में अवस्थित है, तो ये कहाँ पर अवस्थित है, तो ये बे ऑफ बंगाल यानी बंगाल की जो खाड़ी है वहाँ पर हमें देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या छः। ये क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत में नीली क्रांति, ब्लू रिवॉल्यूशन, कभी-कभी क्या है कि ये इसका जो इंग्लिश वर्जन है वो पूछ देता है कि ब्लू जो रिवॉल्यूशन है उसका संबंध किससे है। ये दिए गए हैं चार विकल्प। पहला है पुष्प कृषि, दूसरा है रेशम उत्पादन, सी है मत्स्य पालन और डी है बागवानी। तो देखिए इसमें क्या है कि जो नीली क्रांति है ये क्या है कि एक कह सकते हैं कि एक परियोजना है भारत सरकार की, ठीक है। ये क्या है, ये भारत सरकार की एक परियोजना है जो क्या है कि जो पांचवी फिफ्थ फाइव ईयर प्लान था, यानी पांचवी जो पंचवर्षीय योजना थी उसी के दौरान वर्ष 1970 में सबसे पहली बार ये प्रारंभ किया गया। ये क्यों प्रारंभ किया गया? तो जो समुद्री या कह सकते हैं कि जो सागरी प्रोडक्ट है, उप उत्पाद हैं, जो विभिन्न कह सकते हैं कि वहाँ से जो हमें उत्पाद निकलते हैं उनके विकास के लिए, उनसे उत्पादन को और अधिक प्राप्त करने के लिए भारत सरकार के द्वारा चलाया गया एक क्या है, ये एक कार्यक्रम है, ये एक प्रोजेक्ट है, ये एक प्रोग्राम है जो कि क्या है कि वर्ष 1970 में ये प्रारंभ किया गया। तो इसका संबंध किससे है? तो सागरी कह सकते हैं कि मत्स्यन से, मछली कह सकते हैं उत्पादन से इसका संबंध है। और इस आधार पर क्या होगा, आपका जो सही उत्तर होगा वो होगा मत्स्य पालन। तो ये हो गया। इसके अलावा अगर हम अगले प्रश्न की बात करें कि भारत तथा पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा एक उदाहरण है, तो देखिए भारत और मध्य यानी भारत और पाकिस्तान के बीच में जो सीमा रेखा है उसके संदर्भ में ये पूछा रहा है कि ये जो बाउंड्री लाइन है ये किस प्रकार के बाउंड्री लाइन का उदाहरण है। जैसे अगर हम बात करें तो बहुत सारे जो बाउंड्री लाइंस हैं उनके टाइप्स होते हैं। जैसे अगर हम बात करें तो एंटेसेडेंट होता है, सबसिक्वेंट होता है, सुपर इम्पोज्ड होता है, रिलिक होता है। तो इसमें क्या है कि भारत और अगर पाकिस्तान की बात करें तो इन दोनों के बीच में अगर हम बात करें कि दोनों के बीच में जो सीमा रेखा है अगर उसके टाइप्स की बात करें तो ये क्या होगा, तो ये हो जाएगा अध्यारोपित या फिर कह सकते हैं कि सुपर इम्पोज्ड। ये इस बाउंड्री का क्या है, एक एग्जाम्पल है। कह सकते हैं कि आखिर ये होता क्या है, तो मूल रूप से अगर बात करें तो किसी भी क्षेत्र पर विजय प्राप्त करने वाले जो शक्तियां हैं, जो उपनिवेश हैं, उनके द्वारा क्या किया जाता है कि यहाँ पर किन्हीं भी दो क्षेत्रों के बीच में अपने कह सकते हैं एक सीमा रेखा खींच दी जाती है। जैसे अगर बात करें तो हमारे देश में जो ब्रिटिश उपनिवेश था उस दौरान क्या है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में ये एक तरह से सीमा रेखा खींच दी गई, जिसके बाद से क्या है कि इसका निर्धारण हुआ और इसी के आधार पर क्या है कि ये जो आ, कह सकते हैं जो टाइप्स है ये क्या है कि अध्यारोपित सीमा का एक उदाहरण है। इसमें क्या है कि अगर कुछ एग्जाम्स में देखेंगे तो इसको क्या है कि कंसिक्वेंट या कह सकते हैं कि इसको क्या है कि जो भारत और पाकिस्तान है इन दोनों के बीच में क्या है कि जो सीमा है इसको कंसिक्वेंट बाउंड्री लाइन भी कहा जाता है। ये क्या होती है? अगर बात करें कि जो कंसिक्वेंट होती है, ये जो बाउंड्री लाइन खींची जाती है ये क्या है कि जाति समूहों, धार्मिक समूहों, भाषा के आधार पे या किसी भी कह सकते हैं कि आर्थिक मतभेद के आधार पे जो सीमा रेखा खींची जाती है उसी को कंसिक्वेंट बाउंड्री लाइन भी कहते हैं। तो भारत और पाकिस्तान में जो सीमा रेखा का निर्धारण है उसका क्या है, एक आधार जो कह सकते हैं जातीयता है, धर्म है, भाषा है या आर्थिक आधार भी रहा है। तो इस आधार पर क्या है कि ये दोनों विकल्प हो सकते हैं, लेकिन हमें जो विकल्प मिला है इसमें जो सही विकल्प होगा वो होगा अध्यारोपित सीमा। इसमें क्या है कि एक और आपको टर्म आना चाहिए, जैसे अगर बात करें तो जो बाउंड्री लाइंस हैं इसी में एक प्रकार होता है ज्योमेट्री बाउंड्री। ये कहाँ पर खींची जाती है, तो इसका जो सही उदाहरण है वो आपको कहाँ देखने को मिलेगा, तो देखिए जो यूएसए है और जो कनाडा है, इन दोनों के बीच में क्या है कि एक सीधी रेखा खींची गई है। तो सामान्य तौर पे क्या है कि इसका जो संबंध है वो ज्योमेट्री से है। ज्योमेट्री यानी कि सीधी जो रेखा खींची जाती है जहाँ भी बाउंड्री लाइन, तो वो क्या है कि वो ज्योमेट्री बाउंड्री लाइन का उदाहरण। जैसे अगर बात करें तो ये एक महत्वपूर्ण आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि जो 49 डिग्री अक्षांश रेखा है वो क्या है कि कनाडा और यूएसए दोनों को अलग करती है, तो वो इसका एक महत्वपूर्ण उदाहरण है। इसके अलावा क्या है कि कई सारी बाउंड्री लाइंस होती हैं, जैसे अगर बात करें तो एंटेसेडेंट होती है। एंटेसेडेंट मतलब क्या है कि पूर्ववर्ती ऐसी जो रेखा होती है उसकी विशेषता क्या होती है कि ये प्री एग्जिस्टिंग होती है, यानी कि ये पहले से होती है, लेकिन वर्तमान में अगर हम देखें तो इसका जो बाउंड्री निर्धारण होता है वो किसी भी फिजिकल या ज्योग्राफिकल, अ, कह सकते हैं लैंड फॉर्म के पर्सपेक्टिव में होता है। जैसे अगर बात करें यहाँ पर तो कोई रिवर है, कोई बेज है, कोई लेक्स है, कोई माउंटेन्स है, उसके आधार पर क्या है कि ये खींची जाती है। जैसे अगर आएंगे साउथ अमेरिका में, तो साउथ अमेरिका में क्या है कि यहाँ पर आपको एंडीज पर्वत श्रृंखला देखने को मिलती है, जो कि क्या है कि इधर जो चिली है और जो इधर अर्जेंटीना है, यानी कि जो चिली और जो अर्जेंटीना है इन दोनों के बीच में ये क्या काम करती है, एंटेसेडेंट जो बाउंड्री लाइन है वो एक तरह से बांटने का काम करती है। तो ये हमने देख लिया कि बहुत टाइप्स की जो बाउंड्री लाइंस होती हैं उनमें से क्या है कि भारत पाकिस्तान के बीच में क्या है सुपर इम्पोज्ड बाउंड्री लाइन देखी जाती है, यानी उसका ये एक उदाहरण है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जलाशय चंबल नदी पर बना है?
ये प्रश्न आपसे पूछ रहा है। तो चंबल नदी पे इनमें से कौन सा जलाशय है? पहला है नागार्जुन सागर, बी है राणा प्रताप, सी है बिंध और डी है रिहंद। तो इसमें देखिए जो सही विकल्प होगा वो होगा राणा प्रताप सागर। जो चंबल नदी है इस पर क्या है कि राणा प्रताप सागर ये बना हुआ है। इसमें अगर बात करेंगे तो यहाँ पर क्या है कि जो राजस्थान है, जो राजस्थान है और जो मध्य प्रदेश है, इन दोनों राज्यों के अंतर्गत क्या है कि एक संयुक्त कह सकते हैं प्रोजेक्ट, एक कंबाइंड प्रोजेक्ट प्रारंभ किया गया जिसके अंतर्गत तीन बांध बनाए गए हैं। इसमें क्या है, थ्री डैम निर्मित किए गए हैं। अगर उन डैमों की बात करें कि कौन-कौन से डैम बनाए गए हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा आपको गांधी सागर, गांधी सागर बाद दूसरा जो देखने को मिलेगा वो है राणा प्रताप सागर डैम, और तीसरा जो यहाँ पर डैम देखने को मिलेगा वो है जवाहर सागर बांध। ये तीन डैम है। पहला जो गांधी सागर है ये मंदसौर में है, और अगर हम मूल रूप से बात करें कि आखिर जो राणा प्रताप सागर है ये कहाँ पर बनाया गया है, तो ये चित्तौड़ जो गढ़ है वहाँ पर बना गया है। और जो जवाहर सागर जो डैम है ये कहाँ पर निर्मित किया गया है, तो ये कोटा में स्थापित किया गया। तो इस आधार पर जो आपका सही उत्तर हो गया वो राणा प्रताप सागर हो गया। अगला प्रश्न देख लेते हैं। ये कह रहा है कि भारत में निम्नलिखित में से कहाँ सबसे बड़ा पोत प्रांगण है, यानी जिसको शिपयार्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? शिपयार्ड बोलते हैं। तो इनमें से भारत में अगर देखेंगे तो ये कुछ क्या है कि बड़े शिपयार्ड हैं, उनमें सबसे जो बड़ा है वो कौन सा है, वो कोचीन है। और ये जो चार विकल्प दिए गए हैं इनमें कोचीन क्या है, सबसे बड़ा शिपयार्ड है। ये क्या है कि भारत के जो बड़े पोत जहाँ पर निर्मित होते हैं, यहाँ पर क्या होंगे ऐसे शिपयार्ड पे क्या है कि जो बड़े पोत हैं ये इनका निर्माण किया जाता है, ये निर्मित होते हैं। और भारत में क्या है कि कोचिन सबसे बड़ा ये क्या है कि आपको पोत निर्माण या शिपयार्ड हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये हमारे लिए महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या दस। ये कह रहा है कि भूतापीय ऊर्जा पर आधारित मणिकरण विद्युत संयंत्र किस राज्य में अवस्थित है। तो देखिए अगर बात करें तो ये बात हो रही है जियोथर्मल एनर्जी की, जो भूतापीय ऊर्जा है उनमें से क्या है कि जो मणिकरण है इसके बारे में पूछ रहा है कि इसका संबंध इनमें से किस राज्य से है, अरुणाचल प्रदेश, जम्मू और कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। तो जो सही उत्तर होगा वो होगा सी। कहाँ पर देखने को मिलेगा मणिकरण? तो ये क्या है कि हमें हिमाचल प्रदेश में देखने को मिलेगा। और यहीं पर क्या है कि जो कुल्लू जिला है वहीं पर ये हमें देखने को मिलेगा। यहाँ पर अगर जाएंगे तो एक घाटी देखने को मिलती है जिसका नाम है पार्वती घाटी, पार्वती वैली, यहीं पर ये हमें देखने को मिलेगा। और अगर और इसके एग्जैक्ट लोकेशन की बात करें तो यहाँ पर ब्यास, दो नदियाँ हैं, पहली है ब्यास और दूसरी है पार्वती। इन दोनों नदियों के बीच में जो घाटी है पार्वती घाटी, वहीं पर ये मणिकरण कह सकते हैं कि भूतापीय ऊर्जा अवस्थित है। और अगर बात करें तो भारत में बहुत सारे ऐसे जियोथर्मल प्लेस अवस्थित हैं, उन्हीं में से क्या है कि एक ये मणिकरण है। इसके अलावा अगर हम बात करेंगे तो बहुत सारे क्षेत्र हैं, जैसे दिल्ली के आसपास सोहना आपको देखने को मिलेगा, इधर आएंगे तो साराबादी, तातापानी, और फिर क्या है कि अगर आप पूर्वोत्तर में भी आएंगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। इधर आएंगे तो आपको गुजरात में, महाराष्ट्र में ऐसे बहुत सारे जियोथर्मल एनर्जी वाले प्लेस भारत में हमें देखने को मिलते हैं। तो ये क्या है कि ऊर्जा के एक वैकल्पिक स्रोत के रूप में इनको देखा जा रहा है और इनके विकास पर भारत सरकार बड़े स्तर पे कार्य कर रही है। तो ये प्रश्न हमने देख लिया। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या ग्यारह, ये क्या कह रहा है कि साइलेंट वैली परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? ए है उत्तराखंड, बी है हिमाचल प्रदेश, सी है केरल और डी है तमिलनाडु। तो देखिए अगर हम बात करें कि साइलेंट वैली जो परियोजना है ये हमें कहाँ पर देखने को मिलेगी, तो जो केरल राज्य है ये केरल राज्य की ही एक परियोजना है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो केरल होगा। और मूल रूप से अगर हम बात करें तो यहाँ पर दो जो डिस्ट्रिक्ट है, पहली बात करें तो मल्लापुरम है, पहला जो जिला है वो है मल्लापुरम, और दूसरा जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर पालघाट। इन दोनों जिलों को ध्यान में रखते हुए ये क्या है कि साइलेंट वैली जो प्रोजेक्ट है ये शुरू किया गया है ताकि यहाँ पर वैद्युत ऊर्जा उत्पन्न किया जा सके, जिसके द्वारा इन जिलों में क्या है कि कृषि का या कृषि के अंतर्गत सिंचाई को और सुनिश्चित किया जा सके। तो ये क्या है कि इसका जो सही उत्तर होगा वो आपका केरल होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। ये देखिए ये क्या है कि ये आपका जो मैप है उसमें दिखाया गया है, यहीं पर क्या है कि आपको साइलेंट वैली देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है, भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जोड़ती है। ये प्रश्न पूछ रहा है कि भारत में जो स्वर्णिम चतुर्भुज योजना प्रारंभ की गई थी, ये क्या है कि ये किन, इनमें से किन को जोड़ती है। पहला विकल्प है दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता। तो देखिए बिना देखे विकल्प ही क्या है कि पहला जो उत्तर है वो आपका सही है, क्योंकि बड़े स्तर पे क्या है कि इस परियोजना को प्रारंभ किया गया था। कब किया गया था? तो एनडीए शासन में वर्ष 2000 में इस परियोजना को प्रारंभ किया गया था, जिसके अंतर्गत अगर हम बात करें तो दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को जोड़ने का ये जो परियोजना थी ये काम करती थी। अगर इसके कुल लंबाई की बात करें तो ये क्या है कि पाँच हज़ार, अगर बात करें पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस किलोमीटर, ये क्या है कि इतनी लंबी ये परियोजना थी। तो ये इसका जो सही उत्तर होगा वो ए होगा, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता। देखिए इसी को थोड़ा सा मैप पे हम देखेंगे तो ये क्या है कि ये चतुर्भुज परियोजना है। इसके द्वारा क्या है कि भारत के जो चार महानगर थे उनको जोड़ा गया है, जिसमें क्या है कि दिल्ली है, इसके अलावा कोलकाता है, फिर चेन्नई है और फिर मुंबई है। तो ये क्या है कि इसका संबंध क्या है कि ये स्वर्णिम चतुर्भुज योजना से। अगला प्रश्न देख लेते हैं। ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में वर्ष 2011 की जनगणना में सबसे कम जनघनत्व दर्ज किया गया। पिछले ईयर के एग्जाम में भी ये पूछा गया था। तो ऐसे जो पॉइंट होते हैं वो लगातार पूछे जाते हैं। अगर इसमें हम बात करें तो विकल्प जो दिए गए हैं वो मिजोरम है, अरुणाचल प्रदेश है, सिक्किम है और नागालैंड है। ये कह रहा है जनघनत्व। जनघनत्व का मतलब क्या होता है कि प्रति वर्ग किलोमीटर, प्रति वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में रहने वाले लोगों की संख्या, इसी को क्या बोला जाता है, पॉपुलेशन डेंसिटी या जनसंख्या घनत्व। और ये चार राज्य दिए गए हैं। अगर इनकी हम बात करें कि इनमें से कौन सा है तो देखिए एक एक करके देख लेते हैं। पहला जो है मिजोरम, तो मिजोरम में जो पॉपुलेशन डेंसिटी 2011 के सेंसस में दर्ज की गई थी वो कितनी थी, तो वो मात्र 52 थी। दूसरा क्या है अरुणाचल प्रदेश, तो यहाँ पर क्या है जो पूर्वोत्तर का राज्य अरुणाचल है, इनमें क्या है कि जो अरुणाचल प्रदेश था यहाँ का जो पॉपुलेशन डेंसिटी था वो सबसे कम 17 था। इसके अलावा अगर हम बात करेंगे तो सिक्किम में क्या है कि ये 86 दर्ज किया गया था और नागालैंड में क्या है कि ये 119। तो ये चार राज्य हैं जिनकी ये सभी क्या है, ये जनसंख्या घनत्व है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि सबसे कम जो प्रति वर्ग किलोमीटर में ऑन एवरेज रहने वाले जो लोगों की संख्या है वो इन चार राज्यों में सबसे कम कहाँ की है, तो वो अरुणाचल प्रदेश की है। और इसमें अगर बात करें कि इंडिया में सबसे अधिक जनघनत्व वाला राज्य कौन सा है, तो आपका सही उत्तर होगा बिहार, पहले स्थान पे है और दूसरे स्थान पे क्या है, वेस्ट बंगाल है। तो ये हो गया। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या चौदह। ये क्या कह रहा है कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के उद्देश्य क्या है। ये पूछ रहा है कि इसके आखिर उद्देश्य क्या है। पहला है गांवों को मुख्य सड़क से जोड़ना, बी है पक्की सड़क बनाना। तो देखिए ये दोनों जो विकल्प हैं ये प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के मूल उद्देश्य है। इसमें मूल रूप से जो देखा गया है वो ये कहा गया है कि पाँच सौ, 500 जनसंख्या या इससे अधिक जनसंख्या वाले जो विलेज हैं, जो ग्राम है, जो पुरा है, जिसको पुरवा भी बोलते हैं, ऐसे आबादी वाले जो क्षेत्र हैं उनका क्या है कि इनको पक्की सड़कों से जोड़ने का उद्देश्य प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का मूल उद्देश्य है। और मूल रूप से अगर बात करें तो इसकी जो शुरुआत की गई थी ये क्या है, अगर इस योजना की बात करें तो ये क्या है कि ये जो योजना है ये अपने देश में 25 दिसंबर 25 दिसंबर देख सकते हैं कि 2000 में, वर्ष 2000 में, ये डेटा हमारे लिए महत्वपूर्ण है कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क जो योजना है ये कब प्रारंभ की गई थी, तो 25 दिसंबर 2000 को ये योजना प्रारंभ की गई थी, जिसका उद्देश्य है कि 500 जनसंख्या वाले जो ग्राम हैं, जो विलेज हैं या इससे अधिक वाले जो गांव हैं, इन गांवों को कह सकते हैं कि पक्की सड़कों के द्वारा मुख्य सड़क से जोड़ना इस प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का मुख्य उद्देश्य था। तो ये दोनों पहले के विकल्प सही है, इसके आधार पर जो सही विकल्प होगा वो होगा ए और बी, ये ए और बी है, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न है, भारत के उनतीसवें राज्य की राजधानी क्या है? चार विकल्प दिए गए हैं, हैदराबाद, विशाखापट्टनम, पणजी और सिलवासा। तो आपका जो सही उत्तर होगा वो हैदराबाद होगा। तो आज हमने अपने इस एपिसोड में देख लिया कि वर्ष 2016 में इस वर्ष की परीक्षा में जो भूगोल, पर्यावरण, पारिस्थितिकी और जनसंख्या नगरीकरण के जो प्रश्न पूछे गए थे उन पर हमने बात की। इसके अगले एपिसोड में वर्ष 2015 में जो भूगोल, पर्यावरण और नगरीकरण के जो प्रश्न पूछे गए होंगे उन पर हम चर्चा करेंगे। तो आज के इस एपिसोड में इतना ही। आप हमारे साथ बने रहें, इसके लिए धन्यवाद।